हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं Syllogism का पार्ट नंबर टू। ठीक है, कल हमने सिलोग के जो बेसिक कंसेप्ट है यानी कि इसका डायग्राम बनाना सीखा था। ओके, तो आज भी हम इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। ओके, तो अब धीरे-धीरे हम जो अपना लेवल है उसको इंक्रीज करते हुए चलेंगे। ओके, तो चलिए देख लेते हैं आज का क्वेश्चन क्या है। आज का जो पहला क्वेश्चन है वो दे रखा है, यहाँ पर हमारे पास है स्टेटमेंट। स्टेटमेंट क्या है? पहली स्टेटमेंट है नो एप्पल इज पल्प। ठीक है, अब सबसे पहले जो पहली स्टेटमेंट है उससे ही हम स्टार्ट कर देते हैं। तो क्या बोला गया है, कोई भी एप्पल क्या नहीं है, पल्प नहीं है। तो अगर ये सभी एप्पल्स हैं तो पल्प्स कहाँ पर होंगे? पल्प्स होंगे अलग, यानी कि एप्पल और पल्प्स के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। ठीक है, इतना बना दिया। अगला जो स्टेटमेंट है वो क्या है, ऑल पल्म्स आर ऑरेंज। जितने भी पल्म्स हैं ना वो सभी क्या है, ऑरेंज हैं। तो अब ऑरेंज कहाँ पर आएँगे? ऑरेंज आएँगे यहाँ पर, क्योंकि ऑरेंज वाला सर्कल क्या होगा, पल्म्स वाले सर्कल को घेर लेगा। ठीक है, तभी तो सभी पल्म्स क्या होंगे, ऑरेंज होंगे। ठीक है, अगला जो तीसरा स्टेटमेंट है वो है ऑल ऑरेंजेस आर मैंगोज। जितने भी ऑरेंजेस है ना वो सभी क्या है, मैंगोज हैं। तो मैंगोज कहाँ पर आएँगे? मैंगोज आ जाएँगे यहाँ पर। ठीक है, यानी कि मैंगोज वाला जो सर्कल है वो इन दोनों को घेर लेगा। इतना समझ में आया? अब शायद डायग्राम आप लोगों को बनाना आ गया होगा। ठीक है, अब देख लेते हैं कंक्लूजन क्या है। यहाँ पर कंक्लूजन्स दिए हुए हैं। पहला कंक्लूजन है ऑल पल्म्स आर मैंगोज। जितने भी पल्म्स हैं ना वो सभी मैंगोज हैं। क्या ये सही है? बताओ। बिल्कुल सही है, क्योंकि जो पल्म्स वाला सर्कल है वो किसके, किस सर्कल में है? ऑरेंज वाले में। और ऑरेंज वाला जो सर्कल है वो कौन से सर्कल में है? मैंगोज वाले सर्कल में है। यानी कि जितने भी पल्म्स हैं वो सभी क्या है, ऑरेंज है, और जितने भी ऑरेंज हैं वो सभी क्या है, मैंगोज हैं। तो, तो सभी पल्म्स हैं वो मैंगोज भी तो हुए ना। ठीक है, तो हमारा जो पहला कंक्लूजन है वो राइट हो गया यहाँ पर। अब दूसरा कंक्लूजन क्या है? दूसरा कंक्लूजन है at least some mangoes are orange. ठीक है, कम से कम कुछ मैंगोज क्या है, ऑरेंज हैं। बताओ क्या ये सही है? ये भी सही है। कैसे? देखो, अब ऑरेंज कौन सा है? ऑरेंज है ये बड़ा वाला सर्कल। ठीक है, मैं कलर इसका चेंज कर देता हूं। ये वाला जो सर्कल है, ये वाला, ये सभी क्या है? ये सभी ऑरेंज हैं। ठीक है, अब ऑरेंज किस में है? मैंगोज में है। तो ये जो है ये मैंगोज और ऑरेंज दोनों का कॉमन पार्ट है। तो ये जो जितना हमने यहाँ पर ये किया है, कलर किया है, इसमें मैंगोज और ऑरेंज और पल्स, ये पल्म तीनों कॉमन है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि इतने वाले हैं ना, ये सभी क्या है, इसमें कुछ मैंगोज पल्म भी हैं और कुछ पल्म्स ऑरेंज हैं, कुछ ऑरेंज पल्म्स हैं, कुछ भी हम बोल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर हमें बोला गया था at least some mangoes are orange. तो At least some mangoes are orange, बिल्कुल राइट है यहाँ पर, ठीक है। ये वाला जो है हमने जो कलर किया है ये वाला क्या है, ये कॉमन पार्ट है, ठीक है। अब समझ में आया, तो ये हो गया हमारा राइट। अब हमारे पास ऑप्शन है, ऑप्शन हमें यहाँ पर चूज करना होता है कि कौन सा यहाँ पर राइट है। अब हमारा पहला कंक्लूजन भी राइट है और सेकंड कंक्लूजन भी राइट है, तो यहाँ पर हमें देखा कि दोनों में कहाँ पर है, ऑप्शन डी जो है इसमें क्या बोला है, both first and second follow, यानी कि ऑप्शन डी क्या हो गया, ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर हो गया। समझ में आई बात, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर स्टेटमेंट है हमारे पास, ऑल एलिमल एनिमल्स आर मैमल्स, ठीक है, नो मैमल इज रेप्टाइल, और ये अगली है ऑल रेप्टाइल्स आर एम्फीबियंस। तो अब बना लेते हैं क्या बोला गया है, जितने भी एनिमल्स हैं वो सभी क्या हैं, मैमल्स हैं, तो मैमल्स आ गए कहाँ पर, मैमल्स आ गए यहाँ पर, ठीक है। अब अगली जो स्टेटमेंट है वो क्या है, ये टू नंबर है और ये थ्री नंबर है, ठीक है। जो सेकंड स्टेटमेंट है वो है नो मैमल इज रेप्टाइल, कोई भी मैमल रेप्टाइल नहीं है। तो मैमल वाला सर्कल कौन सा था, ये बड़ा वाला, ठीक है, इसमें हमने क्रॉस किया और कोई भी रेप्टाइल है वो क्या नहीं है, मैमल नहीं है, ठीक है, हो गया। आगे बोला है ऑल रेप्टाइल्स आर एम्फीबियंस, जितने भी रेप्टाइल्स हैं वो सभी क्या हैं, एम्फीबियंस हैं, ठीक है। तो इसको एम्फी इतना लिख लेते हैं ताकि हम एनिमल और एम्फीबियन में कंफ्यूज ना हो। ये ए से एनिमल है और ये है एम्फीबियन, ठीक है। अब देख लेते हैं कंक्लूजन क्या है। कंक्लूजन्स हैं, जो पहला कंक्लूजन है ऑल एनिमल्स आर एम्फीबियन। बताओ एनिमल कहां पर है, एनिमल है यहां पर और एम्फीबियन है ये वाला। तो बताओ ऑल एनिमल्स आर एम्फीबियन, क्या ये सही है? बताओ, नहीं है सही, यानी कि ये रॉन्ग है। क्यों रॉन्ग है? देखो सभी एनिमल्स है ना वो क्या है, मैमल्स हैं, ठीक है, इतना बोला गया था। अब बोला था जितने भी मैमल्स हैं कोई भी मैमल रेप्टाइल नहीं है, तो रेप्टाइल कौन सा हो गया, रेप्टाइल हो गया ये वाला, ठीक है। अब यहां पर बोला है क्या, ऑल रेप्टाइल्स आर एम्फीबियन, जितने भी रेप्टाइल्स हैं ना वो सभी क्या है, एम्फीबियन है, ठीक है। अब एनिमल, जो एनिमल है वो यहां पर है और एम्फीबियन है ये यहां पर है। अब इन दोनों के बीच में हमें कुछ भी यहां पर स्टेटमेंट नहीं दी गई है कि एनिमल और एम्फीबियन के बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है। तो हम इसके बारे में नहीं बता सकते कि ऑल एनिमल्स आर एम्फीबियन है या नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पर क्या कर दिया, क्रॉस कर दिया, यानी कि ये रॉन्ग हो गया।
ठीक है, अब जो सेकंड स्टेटमेंट ये कंक्लूजन है वो क्या है, some amphibians are mammals. Amphibian कहाँ पर है, ये वाला सर्कल, और मैमल्स कहाँ पर है, मैमल्स वाला है ये वाला सर्कल। बताओ क्या सम एम्फीबियन आर मैमल्स हैं? इसके बारे में अभी हम नहीं बता सकते कि एम्फीबियन मैमल्स हैं या नहीं है। जो मैमल्स है उसका रिलेशन हमें रेप्टाइल्स के साथ पता था, ठीक है, लेकिन मैमल और एम्फीबियन के बारे में यहाँ पर भी कोई भी बात नहीं हुई है, तो इसलिए हम इसका भी नहीं बता सकते कि ये राइट है या रॉन्ग है। ठीक है, तो हम जब डेफिनेट इसके बारे में नहीं बता सकते हैं तो हम क्या करते हैं, इसको रॉन्ग कर देते हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर पॉसिबिलिटी होती तो हम इसको क्या कर देते, राइट कर देते। समझ में आई बात? यानी कि जब मैमल्स और एम्फीबियंस के बारे में कोई जिक्र हुआ ही नहीं था तो हम इसके बारे में भी कोई भी निर्णय नहीं ले सकते थे कि कोई मैमल एम्फीबियन है या नहीं है। ठीक है, हम नहीं बता सकते, इसलिए हमने ये क्या कर दिया, ये हमने रॉन्ग कर दिया है। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए है neither first nor second follow. ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा option A, neither first nor second follow. ठीक है, समझ में आई बात। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, यहां पर स्टेटमेंट है हमारे पास, सम स्कूल्स आर क्लासेस, तो हमने बना दिया, ये है स्कूल्स, तो सम स्कूल्स आर क्या है, क्लासेस हैं। ठीक है, आगे बोला है some classes are teachers, some classes क्या है, टीचर्स हैं। आगे बोला है ऑल टीचर्स आर स्टूडेंट्स, जितने भी टीचर है ना वो क्या है, वो सभी स्टूडेंट है, तो ये बना दिया हमने स्टूडेंट्स। ठीक है, सबसे पहले बोला था सम स्कूल्स आर क्लासेस, ये हमने बना दिया। उसके बाद सम क्लासेस आर टीचर्स, ये भी हमने बना दिया था। और उसके बाद बोला ऑल टीचर्स आर स्टूडेंट्स, तो ये उसके ऊपर भी हमने सर्कल बना दिया है। ठीक है, यानी कि ये बड़ा वाला सर्कल क्या है, स्टूडेंट्स है। अब कंक्लूजन है यहां पर क्या है, जो पहला कंक्लूजन है सम स्टूडेंट्स आर क्लासेस। बताओ स्टूडेंट कहां पर है, स्टूडेंट है ये बड़ा वाला सर्कल। ठीक है, क्या सम स्टूडेंट्स क्लासेस हैं, बताओ क्या है, बिल्कुल है। ठीक है, ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट, ये पार्ट कॉमन है दोनों में। ठीक है, क्या बोला था, सम क्लासेस आर टीचर्स। ठीक है, ये हो गया, ये जो कॉमन पार्ट है ये वाला, ये टीचर्स भी है। और जब हमने देखा ऑल टीचर्स क्या हैं, स्टूडेंट हैं, तो सभी टीचर्स जब स्टूडेंट हैं तो ये वाला जो पार्ट है ये दोनों में कॉमन है, तो हम बोल सकते हैं कि इसमें जो भी होगा वो कुछ स्टूडेंट्स क्या हैं, क्लासेस हैं। ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, राइट हो गया है। ओके, उसके बाद अगला है all schools being student is a possibility. Schools कहाँ पर है? स्कूल्स हैं यहाँ पर और स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर, यानी कि स्कूल्स और स्टूडेंट्स के बीच में कोई भी रिलेशन यहाँ पर नहीं है, नहीं है ना। जब इनके बीच में रिलेशन नहीं है तो हम इसके बारे में डेफिनेटली तो कुछ बता नहीं सकते, लेकिन अगर यहाँ पर पॉसिबिलिटी है तो पॉसिबिलिटी के लिए हम क्या बोल सकते हैं कि हाँ पॉसिबिलिटी यहाँ पर बन सकती है, ठीक है। जब डेफिनेट हमें, हम डेफिनेटली तो यहाँ पर कुछ भी नहीं बता सकते जब उनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं हो। देखो स्टूडेंट्स यहाँ पर है, ये स्टूडेंट्स यहाँ पर है और स्कूल यहाँ पर है, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन है नहीं है। जब रिलेशन नहीं है तो हम उनके बारे में डेफिनेटली कुछ भी नहीं बता सकते, लेकिन जब पॉसिबिलिटी यहाँ पर जोड़ दी जाती है तो ये क्या हो जाती है, ये राइट हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर कंक्लूजन जो पहला और दूसरा है दोनों राइट है, ठीक है। तो हमारा आंसर क्या होगा? हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी, यानी कि both first and second follow, दोनों कंक्लूजन क्या कर रहे हैं, फॉलो कर रहे हैं। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, यहां पर स्टेटमेंट्स हैं। पहली स्टेटमेंट है सम बसेस आर कार्स, ठीक है, कुछ जो बस है ना वो क्या है, कार्स है। ओके, उसके बाद है नो कार इज शिप, कोई भी कार शिप नहीं है, तो ये हमने बना दिया कोई भी कार क्या नहीं है, शिप नहीं है। आगे बोला है ऑल शिप्स आर बाइक्स, जितनी भी शिप है ना वो सभी क्या है, बाइक्स है, ठीक है। तो जितनी भी शिप है वो सभी क्या है, बाइक्स हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं कंक्लूजन क्या है। कंक्लूजन है पहला conclusion, some buses are not bikes. Buses कौन सी थी, बसेस ये थी, some buses are not bikes. क्या हम बता सकते हैं ये सही है या गलत है, बताओ। अब यहां पर बसेस कहां पर है, बसेस हैं यहां पर, और बाइक्स हैं, बाइक्स हैं यहां पर। यहां पर बस, बस और बाइक्स में कोई रिलेशन है नहीं है। हम यहां पर नहीं बता सकते कि इनके बीच में जब भी हमसे उनके बारे में डेफिनेट हम नहीं बता सकते। जैसे कि यहाँ पर हमें इनके बीच में कोई भी रिलेशन नहीं पता है, ठीक है, तो उनके बारे में हम डेफिनेटली कुछ भी नहीं बता सकते। जैसे कि यहाँ पर पूछा है some buses are not bikes, ये बोल रहा है कि कुछ बस बाइक नहीं है, तो हम यहाँ पर नहीं बता सकते कुछ बस बाइक है या नहीं है, ठीक है, तो हम इसको क्या कर देंगे, रॉन्ग कर देंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर ये पॉसिबिलिटी जोड़ देता तो ये क्या हो जाता, ये हो जाता राइट, लेकिन यहाँ पर पॉसिबिलिटी नहीं है, यहाँ पर इसने डेफिनेट बोला है कि some buses are not bikes, तो हम नहीं बता सकते कि है या नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पर क्या कर दिया, इसको रॉन्ग कर दिया है। ओके, अगला जो कंक्लूजन है वो है नो बाइक इज शिप। अब बाइक कहाँ पर है, बाइक है यहाँ पर और शिप है यहाँ पर, तो ये, ये क्या है, सही है, ये भी सही नहीं है। इसमें तो हमें डेफिनेटली पता है कि जब सभी शिप बाइक्स हैं तो कुछ बाइक शिप भी तो होंगी, कुछ बाइक शिप, जितनी शिप बाइक हैं उतनी ही बाइक शिप भी तो होंगी, लेकिन यहाँ पर बोल दिया नो बाइक इज शिप, तो ये भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा option A, neither first nor second follow. ठीक है, कोई भी यहाँ पर फॉलो नहीं कर रहा है। ओके, समझ में आया? अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स हैं ऑल कप्स आर स्क्वेयर्स। ठीक है, क्या बोला है, जितने भी कप है ना वो क्या है, सैकोर्स हैं। ये हो गए सैकोसर्स। उसके बाद है ऑल प्लेट्स आर कप्स। ठीक है, ये थोड़ा सा बड़ा बना लेते हैं हम, ये कप हैं, ठीक है, सभी क्या हैं। उसके बाद ऑल प्लेट्स आर कप्स। अब कप कौन से थे, कप थे ये। अब बोला है ऑल प्लेट्स आर कप, यानी कि प्लेट्स कहां पर होंगी, प्लेट्स वाला जो सर्कल होगा वो कप्स के बीच में होगा। ठीक है, अब बोला है सम सोसर्स आर स्पून्स, तो सोसर्स ये हैं और स्पून्स कहां पर है, स्पून्स हो गई ये वाली। ठीक है, कंक्लूजन क्या है, all plates being spoon is a possibility. देखो स्पून कहां पर है, स्पून है यहां पर, और प्लेट्स कहां पर है, प्लेट्स हैं यहां पर। बताओ क्या all plates are spoons is a possibility? देखो यहां पर इन, इन दोनों के बीच में, प्लेट्स और स्पून्स के बीच में कोई भी रिलेशन हमें नहीं पता है कि रिलेशन क्या है। ठीक है, तो इनके बारे में डेफिनेट तो हम कुछ बता नहीं सकते, लेकिन यहाँ पर पॉसिबिलिटी जोड़ी गई है। जब पॉसिबिलिटी जोड़ी जाती है तो हम क्या कर देते हैं, उसको राइट कर देते हैं। ठीक है, जब हमें डेफिनेट कुछ नहीं पता हो उस, उन लोगों के बारे में, तो वहां पर पॉसिबिलिटी क्या हो जाती है, राइट हो जाती है। ओके, अब जो सेकंड कंक्लूजन है वो है all plates are not saucers. Plates कहां पर है, प्लेट्स हैं यहां पर, और जो सोसर्स हैं वो कहां पर है, यहां पर। All plates are not saucers, तो ये क्या हो गया, ये हो गया रॉन्ग। क्यों रॉन्ग हो गया, क्योंकि जितने भी प्लेट थे वो क्या थे, कप थे, और जितने भी कप थे वो क्या थे, सोसर्स थे। ठीक है, तो इसने बोला है all plates are no saucers, तो ये तो अपने आप रॉन्ग हो गया, क्योंकि हमें सर्कल में सफा, यहाँ पर डायग्राम में हम साफ देख पा रहे हैं कि जितने भी प्लेट हैं वो क्या है, सोसर्स हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर बोला है all plates are not saucer, तो ये हो गया रॉन्ग। यहाँ पर ओनली फर्स्ट कंक्लूजन फॉलो हो रहा है। ठीक है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, ओनली वन फॉलो। ठीक है, ओनली वन फॉलो। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स देखो, पहली स्टेटमेंट है no cup is a shirt, कोई भी कप क्या नहीं है, शर्ट नहीं है, ठीक है। अब बोला है सम ट्राउजर्स आर कैप्स, ठीक है, सॉरी कैप था ये, है ना, no cap is a shirt, ठीक है। अब है सम ट्राउजर्स आर कैप्स, कुछ ट्राउजर क्या है, कैप्स है। आगे बोला है ऑल बेल्ट्स आर शर्ट्स, जितनी भी बेल्ट है ना वो क्या है, शर्ट्स है। तो बेल्ट कहां पर आ गई, बेल्ट आ गई शर्ट्स वाले सर्कल के बीच में। ओके, अब कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन जो पहला है no cap is a trouser. अब कैप कहां पर है, कैप है यहां पर, और ट्राउजर कहां पर है, ट्राउजर है यहां पर। No cap is a trouser, क्या ये सही है? नहीं, ये हो गया रॉन्ग, क्योंकि हमें पता है ये इन दोनों के बीच में जो कॉमन पार्ट है ये आपस में क्या कर रहा है, इंटरसेक्ट कर रहा है। तो कुछ कैप्स क्या है, ट्राउजर है, और कुछ ट्राउजर्स क्या है, कैप्स हैं, ठीक है। तो हम नहीं बता सकते कि no cap is a trouser, क्योंकि कुछ तो है, तो ये वाला क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। ओके, अगला जो कंक्लूजन है वो क्या है, all caps being trouser is a possibility. जितने भी कैप्स है ना, कैप्स कौन सा है, ये वाला circle, being a trouser, sorry trouser के साथ ही था, being a trouser is a possibility, yes, ये वाला राइट हो गया। क्यों राइट हो गया? क्योंकि हमें सिर्फ सम पार्ट के बारे में बोला है कि सम पार्ट क्या है, सम कैप्स आर ट्राउजर, ये बोला था यहां पर, ठीक है। अब सम की बात हुई है, हो सकता है कि सभी के सभी कैप क्या हो, ट्राउजर हो, तब भी तो ये जो स्टेटमेंट थी ये राइट होती, ठीक है, तब भी तो ये वाली स्टेटमेंट राइट हो जाती। इसलिए हम कह सकते हैं कि all caps being trouser is a possibility, यहाँ पर पॉसिबिलिटी यूज किया गया है, ठीक है। डेफिनेट हमें नहीं पता था कि ऑल कैप्स आर ट्राउजर हैं या नहीं है, लेकिन यहाँ पर पॉसिबिलिटी जोड़ दी गई है, तो ये क्या हो गया, ये हमारा राइट हो गया, यानी कि जो कंक्लूजन सेकंड है वो यहाँ पर राइट है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि only if only conclusion second follows, ठीक है, केवल सेकंड कंक्लूजन फॉलो कर रहा है। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है स्टेटमेंट्स देखो, no crow is a bird, कोई भी क्रो क्या नहीं है, बर्ड नहीं है, तो बर्ड हो गया यहां पर। ओके, अब बोला है सम पैरट्स आर क्रोज, कुछ जो पैरट्स है ना वो क्या है, क्रोज है, ठीक है। आगे बोला है no bird is a sparrow, bird कहां पर है, बर्ड है यहां पर, और स्पैरो हमने यहां पर बना दिया, ठीक है, इनके बीच में भी कोई भी रिलेशन नहीं है। ओके, इतना बन गया। उसके बाद हम कंक्लूजन देखते हैं। जो कंक्लूजन फर्स्ट है वो क्या है, no crow is a sparrow. Crow कहां पर है, क्रो है यहां पर और स्पैरो है यहां पर। अब देखो क्रो और स्पैरो के बीच में स्टेटमेंट में कोई भी बात नहीं हुई है, तो हम इनके बीच में डेफिनेटली कुछ भी नहीं बता पा रहे हैं, ठीक है। इनके बीच में हमें कोई भी रिलेशन नहीं पता है, क्रो और क्रो और स्पैरो के बीच में कोई भी रिलेशन हमें नहीं पता है, तो हम इनके बारे में डेफिनेटली कुछ बता नहीं पाएँगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, पहला जो कंक्लूजन है no crow is a sparrow, तो हम नहीं बता सकते कि ये है या नहीं है, इसलिए हमने ये क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। ओके, जो अगला कंक्लूजन है वो क्या है, some parrots are not birds. Parrots कहाँ पर है, पैरट्स हैं यहाँ पर और बर्ड्स हैं यहाँ पर। क्या ये जो सेकंड कंक्लूजन है वो सही है, बताओ। यहां पर बोला गया है some parrots are not bird, ये वाला सही है। क्यों सही है, देखो मैं बताता हूं। अब हमने सबसे पहले बात की थी no crow is a bird, ठीक है, ये हमने बना दिया था। उसके बाद था सम पैरट्स आर क्रो, तो जो ये वाला जो कॉमन पार्ट है क्रो और पैरट्स के बीच में, अब इतने ये वाले हैं, ये पैरट्स क्या है, क्रो है, ये पैरट्स क्या है, क्रो है ना, लेकिन कोई भी क्रो पैरट्स नहीं है, तो ये वाले जो पैरट्स हैं वो भी तो बर्ड नहीं होंगे ना, यानी कि ये वाले कोई भी क्रो बर्ड नहीं है, और ये वाले जो क्रो हैं ये क्या है, पैरट्स भी हैं, कॉमन है दोनों, तो हम कह सकते हैं कि ये जो पैरट्स हैं वो बर्ड भी नहीं है, इसलिए ये, ये क्या हो गया, ये वाला जो कंक्लूजन है वो राइट हो गया। यहां पर बोला गया था some parrots are not bird, तो सही है, ये वाले जो पैरट्स हैं वो बर्ड नहीं है, यानी कि हम कह सकते हैं कि कंक्लूजन सेकंड क्या है, राइट है। ओके, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा option B, if only conclusion second follows. समझ में आई बात, ठीक है। यहां पर क्या था, देखो no crow is a bird, कोई भी क्रो बर्ड नहीं था। उसके बाद था सम पैरट्स आर बर्ड, यानी कि जो इन दोनों के बीच में कॉमन ये पार्ट है, इसको हम बोलते हैं कि कुछ क्रो पैरट हैं और कुछ पैरट क्या है, क्रो है। तो इसी ये जो कॉमन पार्ट है इसी के आधार पर तो हम बता पा रहे हैं, ठीक है। अब आगे था no bird is a sparrow, अब बर्ड और स्पैरो का यहां पर हो गया। जो कंक्लूजन फर्स्ट था उसमें बोला था no crow is a sparrow. अब क्रो और स्पैरो कहां कहां है, यहां यहां है। इन दोनों के बीच में रिलेशन हमें कुछ भी नहीं पता है, ठीक है। तो जब रिलेशन इन दोनों के बीच में हमारे पास कुछ है नहीं तो हम इनके बारे में डेफिनेटली कुछ बता नहीं पाएंगे। लेकिन यहाँ पर डेफिनेट बोला गया था no crow is a sparrow, तो हम नहीं बता सकते थे, इसलिए हमने ये, ये वाला जो कंक्लूजन था इसको क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। जो अगला कंक्लूजन था उसमें बोला गया था some parrots are not bird. अब पैरट्स कहां पर है, यहां है, और बर्ड है यहां पर। पैरट्स और बर्ड के बीच में भी हमें कोई भी स्टेटमेंट नहीं दी गई थी, लेकिन यहां पर क्रो और पैरट के बीच में कुछ कॉमन पार्ट था, ठीक है। अब ये वाला कॉमन पार्ट है ना, ये क्रोज में भी है और पैरट्स में भी है, तो ये वाला जो है ये क्या है, पैरट्स भी है और क्रो भी है, दोनों हैं। जब ये दोनों हैं तो कोई भी क्रो क्या नहीं है, बर्ड नहीं है, तो ये वाले जो पैरट्स हैं वो भी क्या नहीं है, बर्ड नहीं है, इसलिए हम बोल सकते हैं some parrots are not bird, ठीक है। तो इसलिए ये क्या हो गया, राइट हो गया, ठीक है। यहाँ पर ओनली सेकंड कंक्लूजन क्या है, फॉलो कर रहा है। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, स्टेटमेंट्स है पहला, सम मिल्क आर कर्ड, कुछ मिल्क क्या है, कर्ड है, तो ये हमने बना दिया कर्ड, ठीक है। अब यहां पर जो ये कॉमन पार्ट है ना, इसका मतलब होता है जितने भी मिल्क इसमें जो मिल्क है वो क्या है, कर्ड भी है, और यहां पर कर्ड और मिल्क दोनों कॉमन हो रहे हैं। समझ में आ रही है बात, ठीक है। अगला जो स्टेटमेंट है, some curd are butter milk, कुछ जो कर्ड है ना वो क्या है, बटर मिल्क है, ठीक है। आगे बोला है all butter milk are butter, ठीक है, जितना भी बटर मिल्क है ना वो सारा क्या है, बटर है। आगे बोला है no butter is a ghee, कोई भी बटर घी नहीं है, तो ये हमने बना दिया घी के लिए, ठीक है। ये डायग्राम बन गया। उसके बाद हमारे पास जो कंक्लूजन है, कंक्लूजन क्या है, पहला कंक्लूजन है no butter milk is ghee. अब बटर मिल्क कौन सा है, बटर मिल्क वाला सर्कल है ये वाला, ठीक है। और यहां पर क्या बोला गया था, all butter milk are butter, ठीक है, जितने भी बटर मिल्क है ना वो सभी क्या है, बटर है, और यहां पर था कोई भी बटर घी नहीं है, ठीक है। तो जो पहला कंक्लूजन है नो बटर मिल्क is ghee, क्या कोई भी बटर मिल्क घी नहीं है, तो ये राइट हो गया। क्यों राइट हो गया, क्योंकि ये वाला पार्ट किसमें है, बटर में है, और बटर और इस वाला जो हमें रिलेशन पता है कि कोई भी बटर घी नहीं है, तो ये वाला जो पहला कंक्लूजन है वो राइट हो गया, ठीक है। ये आप लोगों को खुद से समझना पड़ेगा, ये कॉमन सेंस की बात है सारी, ठीक है। इसमें कुछ समझना या समझाने की इतनी वो नहीं है, वो आप लोगों को सिर्फ खुद से दिमाग लगाना पड़ेगा कि यहाँ पर क्या हो रहा है, ठीक है। इसमें हम ज़्यादा कुछ समझा नहीं पा रहे हैं आपको, बस आपको समझना है जो मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। इन चीज़ों को खुद से ऑब्जर्व करना है कि सर ऐसे क्यों कर रहे हैं, ठीक है। जब खुद से ऑब्जर्व करने लगोगे तो अपने आप समझ में आएगा, ठीक है। इसको एज इट इज़ हम नहीं समझा पाएंगे आपको कि यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर लगाओगे तो खुद आप इन चीज़ों को समझ पाओगे कि यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। ये सिर्फ कॉमन सेंस की बात है, मैं बार बार बता रहा हूँ, ठीक है। अगला जो कंक्लूजन है वो क्या है, सम बटर आर कर्ड। अब बटर कहां पर है, बटर है यहां पर। सम बटर आर कर्ड, क्या कुछ बटर कर्ड है, तो ये भी सही है। क्यों, क्योंकि देखो कुछ कर्ड था ना वो क्या था, बटर मिल्क था, और ऑल बटर मिल्क क्या है, बटर है। तो ये वाला जो पार्ट है ना ये तो सारा इसके बटर में कॉमन है, कॉमन है ना, तो ये वाला जो कर्ड के साथ कॉमन पार्ट था ये भी किसके साथ है, बटर के साथ है। तो यानी कि ये वाला जो पार्ट है कर्ड का वो क्या है, बटर है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं सम बटर आर कर्ड, ये, ये भी राइट हो गया है। अब जो थर्ड है वो क्या है, some curd are not ghee. अब कर्ड कहाँ पर है, कर्ड है यहाँ पर और घी है, घी है यहाँ पर। अब कर्ड और घी के बीच में कोई रिलेशन है, नहीं है, ठीक है। तो कर्ड और घी के बारे में हम नहीं बता सकते, लेकिन यहां पर अगर हम ध्यान से देखें, ये जो बड़ा वाला सर्कल है ना, बटर वाला, ये किसको इंटरसेक्ट कर रहा है, कर्ड को भी इंटरसेक्ट कर रहा है। तो ये जो कॉमन पार्ट है कर्ड वाला, ये क्या है, बी बटर, बटर भी है, है ना, कर्ड ये वाला जो पार्ट है ये बटर भी है। तो यहां पर क्या बोला गया था, जो लास्ट हमारे पास स्टेटमेंट थी, नो बटर इज ए घी, जब कोई भी बटर घी नहीं है तो ये जो कॉमन पार्ट है ये भी क्या नहीं है, घी नहीं है, ये भी घी नहीं है ना। तो हम बोल सकते हैं some curd are not ghee, ये भी क्या हो गया, राइट हो गया, ठीक है। यानी कि तीनों कंक्लूजन क्या है, राइट है यहाँ पर। एक बार मैं फिर से समझा देता हूं इसको। देखो यहां पर क्या बोला गया था, सबसे पहले बोल-, बोला गया था सम मिल्क आर कर्ड, तो हमने यहां पर डायग्राम बनाया, कुछ मिल्क क्या है, कर्ड है। उसके बाद बोला था some curd are butter milk, जो सम कर्ड है ना वो क्या है, बटर मिल्क है, ये हमने बना दिया बटर मिल्क, ठीक है। उसके बाद क्या बोला गया था, all butter milk are butter, जितना भी बटर मिल्क है ना वो सारा क्या है, बटर है, ठीक है। और जो फोर्थ स्टेटमेंट थी वो थी no butter is a ghee, कोई भी बटर घी नहीं है, तो ये हमने बना दिया घी, बटर और घी के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है, ठीक है। अब कंक्लूजन यहां पर क्या है, पहला कंक्लूजन है no butter milk is ghee. अब बटर मिल्क है वो सारा किस में कॉमन है, बटर में है, सारा का सारा कॉमन है ना, तो हम बोल सकते हैं कि कोई भी बटर मिल्क घी नहीं है, ये हो गया राइट पहला। दूसरा जो कंक्लूजन था सम बटर आर कर्ड, अब कर्ड, कर्ड कहां पर है, कर्ड है यहां पर और बटर है ये वाला बड़ा वाला। अब ये वाला पार्ट ये इंटरसेक्ट कर रहा है, ये वाला पार्ट इंटरसेक्ट कर रहा है, तो यानी कि ये वाला जो कर्ड है ना वो क्या है, बटर है। आपस में कुछ पार्ट बटर का कर्ड है और कुछ कर्ड पार्ट बटर है, दोनों आपस में है, तो ये वाला भी क्या हो गया, राइट हो गया। और जो थर्ड क-, जो कंक्लूजन है some curd are not ghee, अब घी यहां पर है और कर्ड यहां पर है। वैसे तो हम कह सकते हैं कि इन दोनों के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है, नहीं है ना, तो हम इनके बारे में डेफिनेटली कुछ बता नहीं सकते। लेकिन यहाँ पर हमें एक चीज़ और ऑब्जर्व करनी होती है, कौन सी, यहाँ पर जो ये वाला जो कॉमन पार्ट है, ये वाला जो कॉमन पार्ट है ये किसके साथ है, बटर के साथ है। और बटर और घी के बा-, बारे में हमें पता है, ठीक है। क्या बोला गया था कि कोई भी बटर घी नहीं है, ठीक है। तो ये वाला जो कॉमन पार्ट है ना, ये कर्ड भी तो है, कॉमन पार्ट कर्ड भी तो है, इसलिए हम कह सकते हैं कि ये वाला जो कर्ड का, कर्ड का पार्ट है ये घी नहीं है। समझ में आई बात? इसलिए हम जो थर्ड कंक्लूजन है सम कर्ड आर नॉट घी, इसको क्या करेंगे, इसको भी राइट करेंगे। अब समझ में आया? अब समझ में आया सभी को? ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है ऑल लेटर्स आर एनवेलोप्स, ठीक है, जितने भी लेटर हैं वो क्या हैं, एनवेलोप्स हैं, ठीक है। सेकंड है no envelope is post office, कोई भी एनवेलोप क्या नहीं है, पोस्ट ऑफिस नहीं है। तो ये हमने कर दिया no envelope is post office. जो थर्ड है some post office are postman, कुछ जो पोस्ट ऑफिस है ना वो क्या है, पोस्टमैन है, ठीक है। आप या तो इन, इनका जो पूरा है वो लिख ले, जो भी वर्ड होता है वो आप पूरा लिख ले। अगर आपको थोड़ा सा डाउट होता है या दिक्कत होती है तो आप इस, इनको पूरा लिख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर एल से मैंने क्या लिखा है, लेटर, ठीक है, तो आप यहाँ पर एल की जगह लेटर लिख सकते हैं, ई की जगह इन्वेलोप्स लिख सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं यहाँ पर बता देता हूँ, यहाँ पर जो फर्स्ट लेटर है मैं वह, वो यहाँ पर लिख रहा हूँ, ठीक है। तो इनसे थोड़ा सा कंफ्यूज आपको नहीं होना है कि यहाँ पर क्या लिखा जा रहा है। अब हमने ये डायग्राम तो बना दिया, उसके बाद कंक्लूजन्स क्या क्या हैं। पहला कंक्लूजन है some postman are letters. Postman कौन सा है, पोस्टमैन वाला है ये वाला, ठीक है, पीएम, पोस्टमैन को मैंने पीएम से लिखा है और पीओ से लिखा है मैंने ये पोस्ट ऑफिस, ठीक है। क्या बोला है, सम पोस्टमैन आर लेटर्स, क्या कुछ पोस्टमैन लेटर्स हैं, बताओ। तो लेटर्स और पोस्टमैन के बीच में हमें कोई रिलेशन नहीं पता है, तो इसको हम क्या कर देंगे, कट कर देंगे, यानी कि ये हमारा रॉन्ग हो गया। हम नहीं बता सकते कि सम पोस्टमैन आर लेटर्स हैं या नहीं है, ठीक है, इसलिए हमने ये क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। अगला है no postman is letter. No postman, postman कहां पर है, पोस्टमैन यहां पर है, इज लेटर. अब देखो पहले में था सम पोस्टमैन आर लेटर, दूसरे में है नो पोस्टमैन इज लेटर. हम नहीं बता सकते थे, अब दोनों को हमने क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। लेकिन अगर हम इसको ध्यान से देखें, यहाँ पर कंक्लूजन्स को हम ध्यान से देखें, जो पहला कंक्लूजन है वो क्या बोल रहा है, सम पोस्टमैन आर लेटर्स, ठीक है, और जो दूसरा कंक्लूजन है उसमें बोला जा रहा है नो पोस्टमैन इज लेटर, यानी कि इनमें से एक बात तो ट्रू होगी, क्या या तो कुछ पोस्टमैन लेटर होंगे या कोई भी पोस्टमैन लेटर नहीं होगा, इनमें से एक बात तो ट्रू होनी होगी। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, आइदर फर्स्ट और सेकंड, ठीक है, या तो पहले वाला सही है या फिर दूसरे वाला सही है, लेकिन हमें नहीं पता कि कौन सा है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा option C, if either conclusion first और कंक्लूजन सेकंड फॉलो।
ठीक है, या तो पहले वाला कंक्लूजन फॉलो कर रहा है या फिर दूसरे वाला कंक्लूजन फॉलो कर रहा है। ठीक है, ये हमारा हो गया आंसर। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है no animal is a rat. ठीक है, कोई भी एनिमल क्या नहीं है, रैट नहीं है। उसके बाद है सम काउज आर एनिमल्स। ठीक है, एनिमल कहां पर है, यहां है, तो काउज को हमने बना दिया यहां पर। ठीक है, अब है ऑल बियर्स आर रैट्स, जितने भी बियर है ना वो क्या है, रैट है। तो रैट वाला सर्कल मैं थोड़ा बना, बड़ा बना देता हूं ताकि बियर्स को भी हम क्या कर सकें, बीच में ले सकें। ठीक है, क्या बोला है, ऑल बियर्स आर रैट्स। ठीक है, तो बियर क्या है, रैट के बीच में आ गए हैं। ओके, ये हमारा हो गया डायग्राम। अब कंक्लूजन हमें बताने हैं। पहला कंक्लूजन है some animals are cows. Cows कहां पर है, यहां पर है, एनिमल्स है यहां पर। अब बोला है सम एनिमल्स आर काउज, तो बिल्कुल सही है, क्योंकि पहले जो पहले दूसरी जो स्टेटमेंट थी उसमें क्या बोला था, सम काउज आर एनिमल्स, तो इसका रिवर्स भी सही होगा कि सम एनिमल्स आर काउज। ठीक है, ये वाला हो गया सही। अब दूसरा है no bear is an animal, कोई भी बियर एनिमल नहीं है। क्या ये सही है, बताओ? ये भी सही है। क्यों? हम, हमें दिया गया था कोई भी एनिमल रैट नहीं है, ये दिया था no animal is a rat. ठीक है, लेकिन जो बियर हैं, सभी के सभी जो बियर्स हैं वो रैट के अंदर हैं। ठीक है, तो जब रैट और एनिमल का हमें पता है कि कोई भी एनिमल रैट नहीं है, तो जो बियर्स हैं वो सभी किस में है, रैट्स में है, यानी कि सभी बियर्स रैट हैं। तो कोई भी रैट जब एनिमल नहीं है तो ये क्या हो गया, राइट हो गया, यानी कि no bear is an animal. ठीक है, समझ में आई बात? यानी कि conclusion first and second both follows. ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option E, if both conclusion first and second follow. ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है सम ऑरेंज आर एप्पल्स, कुछ जो ऑरेंज है ना वो क्या है, एप्पल है। ऑल लेमन्स आर एप्पल्स. ठीक है, जितने भी लेमन्स हैं तो लेमन्स को हमने बना दिया एप्पल के बीच में। ठीक है, क्योंकि सभी लेमन्स क्या है, एप्पल्स हैं। ठीक है, तो एल जो लेमन्स हैं वो सभी किस में आ जाएंगे, एप्पल में आ जाएंगे। अब बोला है no apple is guava, no apple is guava, तो ये हो गया गुआवा। ठीक है, अब कंक्लूजन देख लेते हैं। पहला जो कंक्लूजन है some orange are lemons, orange कहां पर है, यहां पर है, और लेमन्स हैं यहां पर। बताओ सम ऑरेंज आर लेमन्स, नहीं, हमें नहीं पता कि कुछ ऑरेंज लेमन है या नहीं है, क्योंकि इन दोनों के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। ठीक है, अब देखो क्यों नहीं है, जब लेमन को यहाँ पर लिया है तो डायग्राम के हिसाब से तो कोई भी ऑरेंज लेमन नहीं है, तो यहाँ पर तो रॉन्ग हो गया। लेकिन हो सकता था मैं लेमन्स को अगर यहाँ पर ले लेता, लेमन्स को, तो इसमें तो कुछ लेमन्स क्या हैं, ऑरेंज हैं, तो हम यहाँ पर नहीं बता सकते हैं कि कौन सा सही है। लेकिन हम डायग्राम ये वाला क्यों लेते हैं, क्योंकि ऑरेंज और लेमन में कहीं पर भी हमें रिलेशन नहीं दिया गया है। जब हमें रिलेशन नहीं दिया गया है तो डायग्राम में हम वहाँ पर उनके बीच में कोई रिलेशन नहीं रखते हैं। ठीक है, समझ में आई बात? ये मैंने कल भी बताया था आप लोगों को। अब क्या बोला है, सम ऑरेंज आर लेमन्स, कुछ ऑरेंज लेमन्स हैं, तो यहाँ पर डेफिनेट बोला गया है। जब हमें इन दोनों के बीच में कोई रिलेशन पता ही नहीं है तो हम डेफिनेटली कुछ भी नहीं बता सकते। ठीक है, तो ये वाला हो गया रॉन्ग। उसके बाद है all guavas being lemon is a possibility. Guavas कहाँ पर है, यहाँ पर है, और लेमन कहाँ पर है, यहाँ पर है। अब बताओ, यहाँ पर यहाँ पर तो पॉसिबिलिटी भी दी गई है और लेमन और गेवाज के बीच में हमें कोई रिलेशन भी नहीं दिया गया है, तो ये क्या सही है या रॉन्ग है बताओ। तो ये भी क्या है, ये भी यहाँ पर रॉन्ग है। अब अब कहोगे आप कि सर ये कैसे रॉन्ग हो गया, क्योंकि यहाँ पर तो कोई रिलेशन भी हमें नहीं पता था और इनके बीच में पॉसिबिलिटी भी है। तो ये रॉन्ग इसलिए है, जितने भी लेमन्स हैं ना वो सभी किस में है, एप्पल्स में है। ठीक है, जितने भी लेमन्स हैं वो सभी क्या हैं, एप्पल्स हैं। और एप्पल और, और एप्पल और गेवा के बीच में हमें बोला गया है कि नो एप्पल इज गेवा, कोई भी एप्पल गेवा नहीं है। तो जितने भी लेमन्स हैं वो एप्पल हैं। अब एप्पल गेवा हो नहीं सकते, तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी क्या हो गई, रॉन्ग हो गई। ठीक है, अब डेफिनेटली हमें पता है कि कोई भी लेमन क्या नहीं है, गेवा नहीं है। ठीक है, तो इसलिए ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया है। ओके, अब देखते हैं थर्ड वाला, no orange is a lemon. Orange कहाँ पर है, यहाँ पर है, और लेमन है यहाँ पर। ठीक है, तो इसके बारे में हम नहीं बता सकते कि ये राइट है या रॉन्ग है, इसलिए हमने इसको भी क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। लेकिन मैंने पहले बताया था, अगर हम कंक्लूजन फर्स्ट और कंक्लूजन थर्ड दोनों को ध्यान से देखें तो पहले कंक्लूजन में क्या है, सम ऑरेंज आर लेमन्स। ठीक है, इसमें बोला गया था सम ऑरेंज आर लेमन्स, लेकिन जो थर्ड वाला कंक्लूजन है उसमें बोला गया है no orange is a lemon. ठीक है, यानी कि इन दोनों में से कोई एक कंक्लूजन तो राइट होगा। पहले वाले में तो बोल दिया कि कुछ ऑरेंज लेमन्स हैं और थर्ड वाले में बोल दिया कोई भी ऑरेंज लेमन नहीं है, तो इनमें से एक बात तो ट्रू होनी होगी। ठीक है, या तो कुछ ऑरेंज लेमन होंगे या कोई भी ऑरेंज लेमन नहीं होगा। तो इसलिए हमारा जो आंसर होगा वो क्या होगा, आइदर फर्स्ट और थर्ड। ठीक है, आइदर फर्स्ट और थर्ड, यानी कि ऑप्शन भी क्या हो गया, राइट आंसर हो गया, आइदर फर्स्ट और थर्ड फॉलोज। ओके, समझ में आई? ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर स्टेटमेंट्स देखते हैं। पहला स्टेटमेंट है a few mechanics are not plumbers, ठीक है, कुछ जो मैकेनिक्स हैं वो प्लम्बर नहीं है, ए फ्यू, ठीक है। तो यहाँ पर है मैकेनिक्स, वो क्या है, प्लम्बर नहीं है, ठीक है। ये वाले जो मैकेनिक्स हैं वो क्या नहीं है, प्लम्बर नहीं है, ये हमने बना दिया है, ओके। उसके बाद है ऑल प्लम्बर्स आर क्वालिफाइड, जितने भी प्लम्बर है ना वो क्या है, क्वालिफाइड है, तो यहाँ पर आ गया क्यों। अब है नो क्वालिफाइड इज स्किल्ड, कोई भी क्वालिफाइड स्किल्ड नहीं है, तो ये क्या हो गया, ये हमारा डायग्राम हो गया। देखो अब a few mechanics are not plumber, ऐसा जब हमें बोला जाता है तो हम ये वाला ऐसे कर लेते हैं, ठीक है, कि ये जो मैकेनिक्स हैं ये, ये क्या नहीं है, प्लम्बर नहीं है, ठीक है, ये प्लम्बर के साथ में है, प्लम्बर के साथ में रिलेशन है, ठीक है, क्वालिफाइड के साथ में रिलेशन नहीं है मैकेनिक्स का, किसके साथ में है, प्लम्बर के साथ में है। अब कंक्लूजन यहाँ पर क्या है, पहला कंक्लूजन है no skilled is a plumber, skilled कहाँ पर है, यहाँ पर है, और प्लम्बर है इनके बीच में, क्वालिफाइड के बीच में। तो क्या ये पहला कंक्लूजन सही है? ये बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि जितने भी प्लम्बर थे वो सभी क्या हैं, क्वालिफाइड हैं, और कोई भी क्वालिफाइड स्किल्ड नहीं है। तो स्किल्ड और प्लम्बर भी क्या है, इन दोनों के बीच में भी कोई रिलेशन नहीं होगा, ठीक है, इसलिए no skilled is a plumber, ये क्या हो गया, ये हो गया राइट, ओके। अब देख लेते हैं दूसरा conclusion, no mechanic is skilled. Mechanic कहां पर है, यहां पर है, और स्किल्ड है यहां पर। अब मैकेनिक और स्किल्ड के बीच में कोई भी रिलेशन हमें नहीं पता है, ठीक है, हमें डायग्राम से भी नहीं पता लग रहा है और स्टेटमेंट में भी हमें कोई भी इनके बीच में रिलेशन नहीं दिया गया है, ठीक है, तो हम इनके बारे में डेफिनेट कुछ भी नहीं बता सकते, तो इसलिए सेकंड वाला क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है। अब देख लेते हैं थर्ड वाला, some plumbers are not mechanics. Plumbers कहां पर है, यहां पर है, और मैकेनिक्स है यहां पर, तो क्या ये सही है बताओ? Some mechanics are not plumber, sorry some plumbers are not mechanics. अब ये वाले जो मैकेनिक्स हैं वो क्या नहीं है, प्लम्बर नहीं है, ठीक है, ये वाले जो मैकेनिक्स हैं वो प्लम्बर नहीं है, तो कुछ प्लम्बर क्या होंगे, मैकेनिक्स भी नहीं होंगे, तो यानी कि ये भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। 12 का क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए, यानी कि conclusion first follow, conclusion first follow, okay. अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है नो साइकिल इज टायर, कोई भी साइकिल टायर नहीं है।
ठीक है, उसके बाद है not a single tyre is tube, कोई भी टायर ट्यूब नहीं है। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, not a single tyre is tube, कि कोई भी टायर ट्यूब नहीं है। अब टायर ये थी तो ट्यूब के लिए हमने ये बना दिया। ठीक है, कोई भी टायर ट्यूब नहीं है। अब बोला है एवरी ट्यूब इज पंचर। ठीक है, एवरी ट्यूब क्या है, पंक्चर है, तो ये हो गया पंचर। अब देख लेते हैं कंक्लूजन क्या क्या है। पहला कंक्लूजन है some punctures will are tubes are cycle as well. बताओ क्या बोला है, some punctures which are tubes, जो ट्यूब है यानी कि ट्यूब, सभी की सभी ट्यूब्स, क्योंकि ट्यूब क्या है, सभी की सभी ट्यूब्स क्या है, पंचर्स हैं। और की क्या बोल रहा है, सम पंचर्स, वे पंचर्स जो ट्यूब्स हैं, तो ये सिर्फ ट्यूब की बात कर रहा है। आर साइकिल एज वेल, क्या ये साइकिल है, बताओ। अब साइकिल और ट्यूब के बारे में हमें कोई भी रिलेशन नहीं पता है तो हम इसके बारे में कुछ भी नहीं बता पाएँगे, डेफिनेटली हम कुछ बता नहीं पाएँगे। तो ये क्या हो गया, ये हो गया रॉन्ग। ठीक है, उसके बाद क्या है, no cycle is a tube. Cycle कहां पर है, यहां पर है, और ट्यूब कहां पर है, यहां पर है। बताओ पहले में क्या था, some puncture which are tube are cycle as well. ठीक है, हमने ये क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। दूसरे में बोला है no cycle is a tube, अब ये भी हमें नहीं पता है तो ये भी हमने क्या कर दिया, रॉन्ग कर दिया। ठीक है, ये भी क्या कर दिया हमने, रॉन्ग कर दिया। अब जो थर्ड है वो क्या है, some punctures are not tyres, some punctures are not tyres. Punctures यहां पर है और टायर यहां पर है, तो ये क्या होगा, ये राइट होगा। क्यों? क्योंकि कुछ टायर क्या नहीं थे, ट्यूब नहीं थे, और सभी की सभी ट्यूब्स क्या हैं, पंचर्स हैं। तो जब जितनी भी ट्यूब्स हैं वो क्या है, पंचर्स हैं, तो ये वाला इनमें पार्ट कॉमन है। तो टायर और ट्यूब के बीच में रिलेशन हमें पता है कि कोई भी टायर ट्यूब नहीं है, तो ये वाला जो कॉमन पार्ट है, अ, पंचर में, तो ये भी क्या नहीं है, टायर नहीं है। तो हम इसको कह सकते हैं कि ये वाला क्या होगा, राइट होगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन, यानी कि option A, only C three follow, केवल कंक्लूजन थ्री फॉलो कर रहा है। ओके, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या है, नो पैंथर इज जगुआर, कोई भी पैंथर क्या नहीं है, जगुआर नहीं है। ठीक है, उसके बाद है not a single jaguar is puma, कोई भी सिंगल जगुआर पुमा नहीं है। तो ये कोई भी सिंगल जगुआर क्या नहीं है, पुमा नहीं है। ठीक है, तो ये भी हमने क्रॉस कर दिया। उसके बाद है एवरी पुमा इज चीता, सभी की सभी जो पुमा है ना वो क्या है, चीता है, ये हमने बना दिया। ठीक है, पहला क्या था, पैंथर था, और दूसरा क्या है, पुमा है। ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। अब कंक्लूजन देख लेते हैं। कंक्लूजन क्या है, some cheetahs which are puma are panther as well. Some cheetahs which are puma, ये वाले जो कि पुमा है, Are panther as well, क्या ये पैंथर है? अब पैंथर और क्या नाम है पूमा, इनके बीच में कोई भी रिलेशन हमें नहीं पता है, तो हम इनके बारे में कुछ भी डेफिनेटली नहीं बता पाएँगे। तो पहला क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। उसके बाद no panther is a puma, कोई भी पैंथर पूमा नहीं है, ये भी क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, ठीक है। और उसके बाद है every puma is cheetah, every puma is cheetah, क्या सभी के सभी पूमा चीता हैं? ये वाला सही है, क्योंकि ये तो हमें पहले से ही दिया गया था कि एवरी पूमा क्या है, चीता, ठीक है। तो ऑप्शन ये वाला यानी कि कंक्लूजन थर्ड क्या हो गया, कंक्लूजन थर्ड हमारा राइट हो गया है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए, यानी कि कंक्लूजन थर्ड फॉलोज। ओके, तो आज की क्लास बस हम यहीं पे समाप्त करते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों को कंफ्यूजन हो रहा है या कुछ डाउट हो रहा है तो आप एक तो कमेंट कर सकते हैं, या फिर एक तो आप लोगों को प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। मैंने बताया था कि इन क्वेश्चंस को क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। अब ये क्वेश्चंस कब आएँगे, जब आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे, ठीक है। प्रैक्टिस करने से आप लोगों को काफ़ी हेल्प होने वाली है। एक तो आप लोगों को डायग्राम बनाने समझ में आ जाएँगे, ठीक है, ठीक है। तो एक तो प्रैक्टिस आप लोगों को कंटिन्यू जारी रखनी है, और कल शायद मैं आप लोगों का टेस्ट लूँगा, ठीक है। तो कल या तो हम लाइव क्लास रखेंगे, अगर लाइव क्लास सक्सेस रहती है या ठीक तरीके से काम करती है, अगर सिस्टम सही रहा तो, तो हम डेली फिर लाइव क्लास लेंगे, नहीं तो फिर जो प्रीमियर हमारा चल रहा है वो हम जारी रखेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू।